हेलो फ्रैंक्स आपका स्वागत है कुख विदनीती में तो फ्रैंक्स आज हम बना रहे हैं डिफरेंट टाइप से गोबी की सबजी या फिर कह लीजे बिना टांग की गोबी हाँ जो गोबी होती है उसका पीसिज अलग-अलग हो जाते हैं लेकिन कही बार क्या होता है कि आपको पता भी नहीं चलेगा तो न्यू डिफरेंट टाइप से कैसे बना रहे हैं तो चलिए फटा फट शुरू कर लेते हैं बिना टांगी गोबी की सबजी से पहले हमने गोबी ले लिया है उसको अच्छे से हम देख लेंगे एक जो फूल है उसको कि इसमें कोई भी कर लिया है इसके साथ हमने दो मीडियम साइज के आलू लिया है उसको चील के वाउच करके हमने कट कर लिया है बहुत ज्यादा ना पतला कर रहा है जिसकी हम करेंगे प्यूरी तियारी जो कि मैंने अल्री कर लिया है और अब सबसे पहले हमें करना है एक पैने कड़ाई में ओयल गरम तो हम मस्टर्ड ओयल में ये रेसिपी रेडी कर रहे हैं तो ओयल गरम कर लेते हैं बाल करम हो चुका है वन टी स्कून जीर डालेंगे अब डालेंगे हम इसमें अगर तो आप में डालेंगे हम लिट्टी का पेश अच्छी के घुनने देते हैं और इसके बाद मिंदालेंगे टमाटर श्यूरी तो यारा इसके अधर रेड शिरी पॉर्डर आप रेगलर कश्मीर लाज मिर्टी डालेंगे तो आप रेड़ी मैंने हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं तो मिर्ची ध्यान रखते हुए अपने हिसाब से डाल लिया और एक चमजबर डाल लिया पर तर्मरी पॉर्डर वन टीस्पून डाल दें नहां पर धनिया पॉर्डर सभी तो पर डाल देते हैं हम जो हमने कद्दू के गोभी की थी बूडाल देंगे ठोड़ा से भून लेते हैं चलाते हुए तो घुच्छ थोड़ी सी डाल कर ज्यादा नहीं हुनना थोड़ी देरी बूनना बस कुछ सेक्षिंच के लिए और अब हम इसमें डालेंगे लगबक टमाटा जाए कियाक तो मैंने तोर डाल दिया है इस तरीके से आपको जितना ग्रेवी इसमें चाहिए अब ज्यादा कम कर सकते हैं अब डालेंगे टमाटा डुल्री आलू जो मैंने दो आलू पट किये थे वह डाल देंगे लिए अब आती है नमक की बारी अब डालेते हैं हम इसमें नमक टेस्ट के कॉर्डिंग नमक डालना है कम यह ज्यादा जितना आपको पसंद है अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसको ढब कर छोड़ देते हैं हमें तब तक इसको कोप करना है जब तक कि हमारे जो आलू ह सब्जी बनकर रेडी होगे बिना टांग वाली गोभी यानी ग्रेवी में ग्रेवी नहीं है थोड़ी सूखी हमारी गोभी की सब्जी और इसमें हम हाफ टीश्पून दाल रहे हैं लास में अमचूर कोडर और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें गरम मसाला आप चाहें तो ल और अच्छा टेस्ट आजाएगा अच्छे से कढ़िए मिक्स और सब्सक्राइट करने के लिए हमारी सब्जी और रेडी आप पूरी है चैपाती किसी के साथ भी खा सकते हैं सुबह के नाच्ते में या रात के डिनर में बच्चों के लिए लैंश बॉक्स के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है जो बच्चे नहीं खाते हैं गोबी और कर देते हैं साइड में वो चटा-चट खा जाएंगे इसको और उन्हें बड़े मज़ेते खाएंगे तो क्योंने ट्राइ करें आप तो वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताएं वीडियो को लाइक शेयर करने ना बूले और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू